नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Total Circuit channel में। दोस्तों आज का वीडियो है digital voltmeter के बारे में। दोस्तों इस टाइप के जो वोल्टमीटर आते हैं वो दो तीन प्रकार के वोल्टमीटर आते हैं। ये टू वायर का भी आता है, थ्री वायर का भी आता है। लेकिन इस वोल्टमीटर में एक समस्या आती है। वो समस्या ये आती है कि ये वोल्टेज जब इसमें देते हैं तब ये वोल्टेज कम दिखाता है या ज़्यादा दिखाता है, और इसमें वोल्टेज सेटिंग का कोई ऑप्शन नहीं है। इसमें वोल्टेज सेट कर सकें, इसमें कोई वायर से भी कोई रेजिस्टेंस लगी हुई है नहीं है, उनको चेंज करके वोल्टेज को सेट कर सकें। और यहाँ पर देखेंगे ये थ्री वायर का वोल्ट मीटर है। इसमें देखेंगे यहाँ पर ये प्रीसेट लगा हुआ है, इससे वोल्टेज को सेट कर सकते हैं। जैसे मान लेते हैं इसमें बारह वोल्टेज की सप्लाई दे रहे हैं और ये ग्यारह वोल्टेज ही दिखाता है, तब इस प्रीसेट को घुमा करके बारह वोल्टेज सेट कर देंगे, तब ये वोल्टेज सही दिखाने लग जाएगा। और इस वोल्ट मीटर में वोल्टेज को कैसे सेट करते हैं, आज का वीडियो इसी के बारे में है। मेरे पास कई कमेंट भी आते हैं इस वोल्ट मीटर में वोल्टेज को कैसे सेट करते हैं। ये इसकी अंदर जो आईसी लग रही है वो कुछ इस प्रकार से है। यहाँ पर देखेंगे ये इसकी वोल्टेज रेगुलेटर आईसी है जो इस माइक्रो कंट्रोल को चालू करती है। और यहाँ पर ये रेजिस्टेंस डिवाइडर लगा हुआ है, ये वोल्टेज को काफ़ी कम करके इस माइक्रो कंट्रोलर को सिग्नल देता है वोल्टेज का। और यहाँ पर ये तीनों पिनें एक जगह हो रखी है, ये तीन नीचे वाली, ये इसकी वोल्टेज सेंसिंग इनपुट पिन है, ये सीधा माइक्रो कंट्रोलर से जुड़ी हुई है यहाँ पर। अब पहले दोनों मीटरों को पावर देके चालू करके देखते हैं इसमें वोल्टेज को कैसे सेट करते हैं। पहले मैं ये थ्री वायर वाला वोल्ट मीटर को लगा रहा हूँ, इसको चालू कर दिया है और यहाँ पर जीरो जीरो की काउंटिंग आ गई है इस मीटर में। और येलो वायर को जैसे ही इस प्लस के साथ में लगाएंगे तो ये वोल्टेज दिखाएगा ऐसे। इसको साथ ही लगा देता हूँ मैं, और मल्टीमीटर को भी लगा देता हूँ मैं साथ में ही। अब यहाँ पर देखेंगे मल्टीमीटर में ग्यारह पॉइंट टू वोल्टेज आ रहे हैं और इस वोल्टमीटर में पंद्रह पॉइंट तीन वोल्टेज आ रहे हैं। तो यहाँ से इस प्रीसेट को घुमा करके वोल्टेज सेट कर सकते हैं ऐसे। यहाँ पर भी इस मल्टीमीटर में भी ग्यारह पॉइंट पाँच वोल्टेज आ रहे हैं और यहाँ पर भी ग्यारह पॉइंट पाँच वोल्टेज आ रहे हैं। अब मैं वोल्टेज को कम ज़्यादा करके दिखाता हूँ। और अब यहाँ पर ये वोल्टेज सही दिखा रहा है। इस प्रकार से इस प्रीसेट से वोल्टेज को सेट कर सकते हैं। अब टू वायर वाला जो वोल्ट मीटर होता है उसको भी टेस्ट करते हैं।
मल्टीमीटर को भी साथ लगा देता हूँ। अब यहाँ पर देखेंगे आठ पॉइंट चार पाँच वोल्टेज आ रहे हैं और यहाँ पर आठ पॉइंट दो चार वोल्टेज आ रहे हैं। थोड़ा वोल्टेज का चेंजिंग है। तो इसको कैसे सेट करते हैं, इसके लिए एक ये मल्टी टर्न का प्रीसेट लेंगे एक सौ तीन यानी दस किलो ओम का, इस प्रकार का, और इसको ग्राउंड के साथ में जोड़ देंगे साइड वाले पिन को। और यहाँ पर ये वाइट वायर है, इसको मैंने यहाँ पर बताया था जो वोल्टेज सिग्नल है यहाँ पर इस जगह पर जोड़ देंगे इसको। वाइट वायर को यहाँ पर जोड़ेंगे और यहाँ पर एक प्लस से एक रेजिस्टेंस लगाएंगे हंड्रेड किलो ओम की, वो इस प्रकार से लगाएंगे। ये हंड्रेड किलो ओम की रेजिस्टेंस को इस प्लस के साथ से ऐसे लगा देंगे, प्लस से जोड़ देंगे। और इस ब्लैक वायर को इस ब्लैक वायर से यानी नेगेटिव से जोड़ देंगे इसको, और वाइट वायर को यहाँ पर लगा देंगे और इस सफ़ेद वायर को रेजिस्टेंस के आगे लगा देंगे, हंड्रेड किलो ओम की रेजिस्टेंस के आगे, इस प्रकार से। तो इस प्रकार से लगा देंगे इसको। ये हंड्रेड किलो ओम की रेजिस्टेंस है। अब इसको चालू करके देखते हैं। अब इस प्रीसेट से घुमा करके वोल्टेज को सेट कर सकते हैं, ऐसे कम भी कर सकते हैं और ज़्यादा भी कर सकते हैं ऐसे। अब दोनों में ठीक ठाक वोल्टेज दिखा रहा है। यहाँ पर भी आठ पॉइंट चार वोल्टेज आ रहे हैं और इस वोल्ट मीटर में भी आठ पॉइंट चार वोल्टेज आ रहे हैं। मैं वोल्टेज को कम ज़्यादा करके भी दिखाता हूँ। दोस्तों इस प्रकार से आप इस वोल्ट मीटर में वोल्टेज को सेट कर सकते हैं। और इसी वोल्ट मीटर को अगर थ्री वायर का वोल्ट मीटर बनाना है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। अब यहाँ पर देखेंगे इस वोल्ट मीटर में, तो यहाँ पर ये सोल्डरिंग हो रखी है, इसको हटा देंगे यहाँ से, तो ये थ्री वायर का हो जाएगा। इसको प्लस को यहाँ पर दे देंगे वोल्टेज सेंसिंग और यहाँ से इसको हटा देंगे। ये तो इसकी वी सी सी इनपुट पिन हो गई इस मीटर की, रेड और ब्लैक, और ये वोल्टेज सेंसिंग हो गया। ऐसे ऐसे लगा सकते हैं इसको।
येलो वायर लगाएंगे, ये वोल्टेज सेंसिंग वायर हो गया इसका। अब इसको चालू करते हैं तो यहाँ पर देखेंगे ये जीरो जीरो की काउंटिंग आ गई है और जैसे ही इसको प्लस के साथ में मिलाएंगे तो ये वोल्टेज दिखाएगा ऐसे। मैं वोल्टेज को और बढ़ाता हूँ थोड़ा, मल्टीमीटर को भी साथ में लगा देता हूँ। दोस्तों आपने इस वीडियो में देखा कैसे इस वोल्टमीटर में वोल्टेज को सेट करते हैं। दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आपको ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।